मेरा नाम आशीष है। general Hindi टेस्ट संख्या हम सिक्स देखेंगे, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, उपकार का विलोम शब्द है। उपकार का विलोम है प्रतिकार, परोपकार, अनुपकार। तो उपकार का जो विलोम होगा वो होगा अपकार, ऑप्शन सी यहाँ पर हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, हराश, हराश का विलोम शब्द है, ठीक है। यहाँ पे विहास, वृद्धि, निहास या रुदन। तो हरास का विलोम शब्द हो जाएगा आपका वृद्धि, ऑप्शन बी यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला देखिए, चिरंतन का सही विपरीत आर्थक शब्द चुनिए, नश्वर, अनश्वर, अंत, नाश। तो सही क्या हो जाएगा? नश्वर हो जाएगा, ऑप्शन ए यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। अंत का विलोम शब्द क्या होगा? अंत का विलोम शब्द होता है नाश, ठीक है, या फिर नाश का विलोम शब्द अंत होता है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है चौथा क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, ग्रस्त का विलोम शब्द है, ग्रस्त मतलब विलोम शब्द हो जाएगा मुक्त हो जाएगा, ठीक है। स्वच्छंद का विलोम क्या होगा? यहाँ पे देखिए स्वच्छंद, स्वच्छंद का विलोम होगा नियंत्रित, क्या होगा? नियंत्रित होगा, ठीक है। स्वच्छंद का विलोम नियंत्रित होगा और खुला का विलोम होगा बंद होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर बढ़िए। अगला है उन्मूलन का सही विपरीतार्थक शब्द क्या है? तो उन्मूलन का सही विपरीतार्थक शब्द रोपण है, ऑप्शन डी यहाँ पर सही हो जाएगा। दूसरा है उद्धत का सही विपरीतार्थक शब्द चुनिए, तो ऑप्शन ए यहाँ पर सही हो जाएगा, विनीत हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन तरफ चलिए, चपल का विलोम शब्द है, तो यहाँ पर हमें चपल का विलोम शब्द क्या मिल जाएगा? ऑप्शन ए गंभीर हो जाएगा, ठीक है। जैसे वाचाल का विलोम शब्द क्या होगा? मूक हो जाएगा। और चंचल का विलोम शब्द स्थिर, और उद्यमी का विलोम शब्द क्या होगा? उद्यमी का विलोम शब्द निरुद्यमी, ठीक है, ऐसे लिखेंगे निरुद्यमी, निरुद्यमी, ठीक है, ये उद्यमी का विलोम शब्द है। अगला क्वेश्चन देखिए, आठवां क्वेश्चन, आठवां है रुग्ण का विलोम शब्द है। यहाँ पे देखिए स्थूल दिया है, यहाँ पर स्वस्थ, यहाँ बीमार, यहाँ पे कर्मठ। तो रुग्ण का विलोम शब्द हो जाएगा स्वस्थ, ऑप्शन बी यहाँ पर सही हो जाएगा। और हम अगर स्थूल की बात करें, स्थूल का विलोम शब्द क्या होगा? स्थूल का विलोम होगा सूक्ष्म, ठीक है, सूक्ष्म मतलब छोटा। अगला क्वेश्चन देखिए, विपरीतार्थक शब्द चुनिए। शोषक का, शोषक का क्या हो जाएगा? पोषक हो जाएगा, ठीक है, और शोषित का पोषित होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, श्री गणेश का विलोम शब्द होगा इति श्री। अगला क्वेश्चन, कौन सा समुच्चय बोधक विशेषण नहीं है? यहाँ पर कह रहा कौन सा समुच्चय, समुच्चय बोधक विशेषण नहीं है, तो यहाँ पर कुछ जो है वो समुच्चय समुच्चय बोधक विशेषण नहीं है। अगले क्वेश्चन पर बढ़िए, समुदायवाचक विशेषण से संबंधित है। समुदायवाचक विशेषण से संबंधित कौन? दोनों बहनें, प्रत्येक व्यक्ति, शताब्दी, काफी। तो सही ऑप्शन ए हो जाएगा, दोनों बहनें। अगला क्वेश्चन देखिए, गंगा नदियों में श्रेष्ठ है, ठीक है, गंगा नदियों में श्रेष्ठ है, इस वाक्य में विशेषण का चयन कीजिए, तो विशेषण हो जाएगा ऑप्शन डी श्रेष्ठ। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर चौदह, विशेषण के चार भेदों के सामने उनके उदाहरण दिए गए हैं, इनमें असंगत शब्द का चयन कीजिए, ठीक है। असंगत हमें चयन करना है। गुणवाचक विशेषण सुगंधित, ये सही है। परिमाणवाचक विशेषण ढाई, ये भी सही है। संख्यावाचक विशेषण कोई नहीं, ये मैच नहीं कर रहा है। सार्वनिक विशेषण कोई, ये मैच कर रहा है। तो संख्यावाचक विशेषण या जैसे एक दो तीन चार होता है ना, संख्या बोल रहा है, तो यहाँ पे जो कोई है वो कोई क्या है, कोई एक सार्वनामिक विशेषण है, इसलिए ऑप्शन सी हमारा यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर बढ़िए, नीली साड़ी में कौन सा विशेषण है? सभी को पता है कि नीली साड़ी में गुणवाचक विशेषण है, ठीक है। अगला देखिए सोलहवां, अत्यंत। यहाँ पे अत्यंत शब्द में कौन सा क्रिया विशेषण है? तो कौन सा है? तो परिमाणवाचक विशेषण है, ठीक है। अत्यंत मतलब ठीक ठाक। और परिमाणवाचक क्रिया विशेषण का वाक्य क्या होगा? वह बहुत थक गया है, वह अभी अभी गया है, वह अंदर बैठा है, वह अभी भली भांति नाच लेता है। तो सही आंसर हो जाएगा वह बहुत थक गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, कृष्ण धीरे धीरे चला, वाक्यांश के धीरे धीरे शब्द में किस क्रिया विशेषण का रूप है? कालवाचक क्रिया विशेषण, कारणवाचक क्रिया विशेषण, निश्चयवाचक क्रिया विशेषण या फिर रीतिवाचक क्रिया विशेषण। तो सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी, रीतिवाचक क्रिया विशेषण। अगला क्वेश्चन देखिए उन्नीसवां, निम्न में से एक विशेषण शब्द नहीं है। यहाँ पे हमें विशेषण शब्द नहीं ढूंढना है, ठीक है। उचित विशेषण शब्द है, झूठा एक विशेषण शब्द है, तीन भी एक विशेषण शब्द है, लेकिन जो बचपन है वो विशेषण शब्द नहीं है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी यहाँ पर हमारा सही हो जाएगा, बचपन, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा विशेषण की अवस्था नहीं है? तो हमें यहाँ पे विशेषण की अवस्था नहीं ढूंढनी है, तो ठीक है। तो यहाँ पर उच्चतम अवस्था क्या है? ये विशेषण नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे निर्देश दिए गए हैं और प्रश्नों में दिए गए विकल्पों में यहाँ पे तद्भव ढूंढना है, तत्सम नहीं ढूंढना है, ठीक है। तो यहाँ पे तद्भव ढूंढना है, शब्द का चयन करना है। यहाँ देखिए इक्कीसवां, आखेट, अहीर, आभीर, आषाढ़, ठीक है। तो यहाँ तद्भव में क्या हो जाएगा? अहीर हो जाएगा, ठीक है। तो अहीर क्या है? एक तद्भव है। तो अहीर का जो तत्सम होता है वो क्या होता है? वो होता है आभीर, वो होता है आभीर। आभीर मतलब होता है अहीर, ठीक है। अब यहाँ जैसे आषाढ़ लिखा है ना, ये देखिए यहाँ पे लिखा भी है आभीर। आभीर का मतलब क्या होता है? अहीर होता है। और जैसे ये आषाढ़ है तो आषाढ़ कैसे लिखेंगे, इसका जो है तद्भव कैसे लिखेंगे? तो तद्भव लिखेंगे हम आ और ये छोटा वाला सा और फिर रहा, तो आषाढ़ ऐसे लिखेंगे। आखेट का क्या होगा? आखेट का होता है अहेर, ठीक है। तो आखेट का जो तद्भव होगा वो अहेर होगा। तो बाकी यहाँ पे सभी ए सी डी क्या है, ये सभी तत्सम है और अहिर क्या है, एक तद्भव है। अगला देखिए बाईसवां नंबर क्वेश्चन, उखल, ऊण, कार, कृत दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सा तद्भव है? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा ऊखल, ठीक है। ऑप्शन ए तद्भव है, बाकी जो है ये सभी ऊण और कृत कार ये सभी क्या हैं, तत्सम है। अब देखिए जैसे कि ऊण, ऊण का जो है तद्भव क्या होता है, ऊन, सुने ही होंगे, ऊन, ठीक है। अब कृत, कृत पे आ जाते हैं। कृत क्या क्या है? कृत जो है कोई करना होता है, करना, ठीक है, करना कहते हैं ना, करना, कृत करना का तत्सम रूप है। अब यहाँ पर जैसे कार है, कार मतलब काज बोलते हैं ना, काज। अब ऊखल क्या है? ऊखल तद्भव है, तो ऊखल तद्भव है तो ऊखल का जो तत्सम रूप होगा, तत्सम रूप होगा वो कौन सा होगा? तो ऊखल का जो तत्सम रूप रूप होगा वो उदखल होगा, उदखल होगा, ठीक है। तो अगला देखिए, अगला यहाँ पे तेईसवां देखिए, कटाह, कपास, कुपुत्र या कृतग्रह, ठीक है। तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही जाएगा, ऑप्शन बी यानी कि ये तद्भव है, बाकी सभी ये तत्सम है, ठीक है। अब कपास का जो तत्सम होगा वो हो जाएगा करपास, करपास ऐसे लिखेंगे, ठीक है, करपास। अब कटा है यहाँ पे, तो कटा का क्या हो जाता है? कटा का कड़ा हो जाएगा। कड़ा क्या है? कड़ा तद्भव है, कटा तत्सम है। अब यहाँ पे कुपुत्र लिखा है ना, कुपुत्र का कपूत हो जाएगा और कृत जो है कृतगृह का हो जाएगा कचहरी, ठीक है। अगला देखिए चौबीसवां क्वेश्चन, यहाँ पे कर्पूर लिखा है, यहाँ पे कचहरी, यहाँ करपट, यहाँ पे कटुक। तो यहाँ पे तद्भव क्या है? कचहरी है। क्यों? कचहरी का जो है तत्सम होगा वो कृतगृह होगा। अब यहाँ पे कर्पूर, कर्पूर का तत्, कर्पूर क्या तत्सम है, तो कर्पूर का तद्भव क्या होगा? कपूर होगा। क्या होगा? कपूर, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर देखिए, यहाँ पे आप कहाँ पे करपट है ना, करपट, तो करपट के क्या होगा? तो करपट का जो होगा वो कपड़ा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कपड़ा हो जाएगा। और कटुक लिखा है, कटुक का हो जाएगा कड़ुआ, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर बढ़िए। अगला यहाँ पे देखिए पच्चीसवां नंबर है, कच्छप, कति, कंघी, अवमूर्ध। तो यहाँ पे हमें क्या ढूंढना है? यहाँ पे हमें ढूंढना है तद्भव। तो तद्भव क्या है? कंघी है, ठीक है। अब कंघी तद्भव है तो कंघी का जो तत्सम रूप होगा वो क्या हो जाएगा? कंघी का जो तत्सम रूप है वो कंकती हो जाएगा, कंकती। बाकी ये सभी तत्सम है। तो अब यहाँ पे कच्छप है, तो कच्छप, कच्छप का जो है तत्सम है, तो कच्छप का तद्भव क्या होगा? कछुआ हो जाएगा, ठीक है। अब जैसे कति लिखा है, कति का कई हो जाएगा, ठीक है। कति एक तत्सम है और कई एक तद्भव है। यहाँ पे लिखा है अवमूर्ध, अवमूर्ध मतलब औंधा, ठीक है। जैसे कहते हैं औंधे मुंह गिर गया, तो औंधा, ठीक है। ये क्या है? औंधा क्या है? तद्भव है। अवमूर्ध क्या है? एक तत्सम है। अगला देखिए यहाँ पर छब्बीसवां, मक्खी का तत्सम रूप है, मक्खी का तत्सम रूप मक्षिका है, ऑप्शन डी यहाँ पर सही हो जाएगा। और सत्ताईसवां देखिए, चूरन का तत्सम शब्द है, तो चूरन हो जाएगा चूर्ण, ऑप्शन बी यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा है तत्सम शब्द है, यहाँ पे क्लिष्ट, यहाँ कठोर, यहाँ कठिन, यहाँ मजबूत, ठीक है। तो क्लिष्ट क्या है? क्लिष्ट एक तत्सम शब्द है, ये ध्यान रखिएगा, क्लिष्ट एक तत्सम शब्द है, बाकी सभी कठोर मजबूत क्या है, एक जो है तद्भव तद्भव रूप है, ठीक है। क्लिष्ट क्या है, एक तत्सम है, बाकी सभी एक तद्भव है, ठीक है। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़िए। अगला यहाँ उनतीसवां देखिए, उनतीसवां डीठ, डीठ शब्द का तत्सम क्या है? तो डीठ शब्द का तत्सम होगा वो हो जाएगा धृष्ट, ऑप्शन डी यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़िए। अगला देखिए, तत्सम शब्द का चयन करना है तो तत्सम क्या होगा, व्याघ्र हो जाएगा, ठीक है। बाकी शेर, बाघ, बब्बर शेर ये क्या है, तद तद्भव है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए इकतीसवां, निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध रूप चुनिए। तो हमारी सौभाग्यवती कन्या का विवाह होने जा रहा है, हमारी आयुष्मती कन्या का विवाह होने जा रहा है, तो यही वाक्य शुद्ध है। बाकी हम इसमें भी वाक्य देख लेंगे, ऑप्शन बी इसमें शुद्ध है, ठीक है। हमारी आयुष्मती कन्या का विवाह होने जा रहा है। बाकी इसमें भी आप देख लीजिए, यहाँ पे लिखा है हमारी सौभाग्यवती कन्या का विवाह होने जा रहा है, हमारी आयुष्मती कन्या का विवाह होने जा रहा है, ठीक है। तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही जाएगा। अब अगला देखिए यहाँ पे बत्तीसवां, निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध रूप चुनना है, ठीक है। बत्तीसवें क्वेश्चन का यहाँ पे देखिए, हमारे यहाँ तरुण नवयुवकों की अच्छा, ठीक है, तरुण नवयुवकों का शिक्षा का अच्छा प्रबंध है। अगला है हमारे यहाँ तरुण नवयुवकों का शिक्षा का अच्छा प्रबंध है, हमारे यहाँ नवयुवकों की शिक्षा की अच्छा प्रबंध है, हमारे यहाँ नवयुवकों की शिक्षा का अच्छा प्रबंध है, ठीक है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी यहाँ पर सही हो जाएगा, हमारे यहाँ नवयुवकों की शिक्षा का अच्छा प्रबंध है। अगला देखिए यहाँ पे नीचे लिखे तैंतीसवां क्वेश्चन, नीचे लिखे वाक्यों में कौन सा वाक्य सर्वाधिक सही है, ठीक है। यद्यपि तुम अजनबी हो परंतु मैं तुम्हें अपना मानता हूँ, यद्यपि तुम अजनबी हो मैं तुम्हें ही अपना मानता हूँ, यद्यपि तुम अजनबी हो किंतु मैं तुम का ही अपना मानता हूँ, यद्यपि तुम अजनबी हो तथापि मैं तुम्हें मानता हूँ। इसमें सर्वाधिक सही ऑप्शन डी है, यद्यपि तुम अजनबी हो तथापि मैं तुम्हें मानता हूँ, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नांकित में शुद्ध वाक्य, तुलसी की कविता में माधुर्यता है, ठीक है, तुलसी की कविता में माधुर्यता है, तुलसी की कविता माधुर्य गुण प्रधान है, तुलसी की कविता की मधुरता है, तुलसी की कविता मधुराई से पूर्ण है। तो इसमें जो शुद्ध वाक्य होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, तुलसी की कविता में माधुर्यता है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से अशुद्ध है हमें ढूंढना है, अशुद्ध वाक्य कौन सा है, वह अपना चश्मा भूल गया, पिताजी ने मुझसे कहा तुम तो अपना काम करो, ये सच्चे इंसान हैं। तो इसमें जो अशुद्ध रूप है वो है तुम तो अपना काम करो, ठीक है, ये जो ये तुम तो अपना काम करो, ठीक है, ये क्या है, एक अशुद्ध है। अब इसका शुद्ध क्या हो जाएगा, तुम अपना काम करो, ठीक है, तुम अपना काम करो शुद्ध है, तुम तो अपना काम करो अशुद्ध है। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़िए। अगला है देखिए यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है, उसने मुझे पास आने के लिए कहा, उसने मुझसे पास आने को कहा, उसने मुझे पास आने को कहा, उसने मेरे को पास आने के लिए कहा। तो सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए यहाँ पर हमारा शुद्ध हो जाएगा, उसने मुझे पास आने के लिए कहा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर लिखा है निम्नलिखित शब्दों में कौन सा यहाँ पे शुद्ध है। यहाँ पे देखिए आपको जो है वर्तनी दिया गया है, वर्तनी में कौन सा शुद्ध है, तो यहाँ पर ऑप्शन बी वर्तनी शुद्ध है, कवियत्री, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर बढ़िए, अगला है निम्नलिखित शब्दों में कौन सा यहाँ पे शुद्ध है? तो यहाँ पे देखिए विदुषी है, सभी विदुषी लिखा है, लेकिन जो शुद्ध होगा वो कौन सा होगा? ऑप्शन ए यहाँ पर शुद्ध है विदुषी, ठीक है। यहाँ पे देखिए अगला निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी शब्द कौन सा है? तो यहाँ पे देखिए जो श्रृंगार लिखा हुआ है, सभी श्रृंगार लिखा है, तो ऑप्शन में कौन सा शुद्ध है? तो ऑप्शन यहाँ पे सी शुद्ध है, ठीक है। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़िए, यहाँ पे लिखा है निम्नलिखित में से एक वर्तनी अशुद्ध हमें ढूंढना है, ठीक है, अशुद्ध वर्तनी वर्तनी ढूंढना है। तो यहाँ पे देखिए शुश्रूषा लिखा है, यहाँ शुश्रूषा लिखा है, वेशभूषा, यहाँ मनीषा। तो इसमें जो अशुद्ध होगा वो ऑप्शन बी अशुद्ध होगा, ठीक है। शुश्रूषा ऐसे नहीं, ऐसे लिखा जाता है, ठीक है, ऑप्शन ए की तरह। अगला क्वेश्चन देखिए 41 का, जो अच्छे कुल में जन्म लेता हो उनके लिए एक शब्द में क्या बोला जाता है? उन्हें कुलीन बोला जाता है। ऑप्शन ए यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर बढ़िए, अगला बयालीसवां देखिए, किसी कार्य में दूसरे से आगे बढ़ने की इच्छा अर्थ देने वाले एक निम्नलिखित विकल्पों में से एक को चुनिए, तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन यहाँ पर सी सही हो जाएगा, प्रतिस्पर्धा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर बढ़िए, अगला है जो देखने में प्रिय लगता हो, ठीक है, जो देखने में प्रिय लगता है वाक्य लिए, वाक्य लिए दिए गए विकल्पों में सर्वाधिक उपयुक्त क्या है? ठीक है, यहाँ पर आपके ऑप्शन देखिए समदर्शी, प्रियदर्शी, प्रियपात्र और जो है यहाँ पे दर्शन प्रिय है। तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? प्रियदर्शी, ठीक है। अब अगला देखिए, जिसका कोई आश्रय ना हो, जिसका कोई आश्रय ना हो उसका क्या होता है? निराश्रय, ठीक है, क्या होता है? निराश्रय। जिसका कोई आश्रय ना हो उसको एक शब्द में कहते हैं निराश्रय, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, किए हुए को ना मानने वाला, तो किए हुए को जो नहीं मानता यानी कि किए हुए उपकार को नहीं मानता उसे क्या बोलते हैं? कृतज्ञ, ठीक है। दोस्तों एक बात आपको बता दें, यदि आप जो है इसका PDF चाहते हैं तो PDF पाने के लिए GS point Ashish Telegram channel है, आप वहां पे जाके इसका PDF प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। और हाँ दोस्तों, यदि आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है, और वीडियो को लाइक भी कर, कर दिया करो यार, और फिर शेयर भी कर दिया करो ताकि अधिक से अधिक दोस्त वीडियो को देख सके, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर बढ़िए। अगला है प्रत्युत उत्पन्न मति, ठीक है, तो जो तत्काल सोचकर उत्तर दे सके उसे हम कहते हैं प्रत्युत उत्पन्न मति। अगला देखिए यहाँ पे सैंतालीसवां क्वेश्चन, पार्थिव, ठीक है, पार्थिव का मतलब क्या होता है? तो पार्थिव का मतलब है जिसका संबंध पृथ्वी से हो उसे हम पार्थिव कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, जो इंद्र इंद्र पर विजय प्राप्त कर चुका हो उसे क्या कहेंगे? इंद्रजय, इन, इंदु या फिर इंद्रजीत या फिर जो है जितेंद्री, तो उसे कहेंगे हम इंद्रजीत, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अपना उद्देश्य पूर्ण होने पर संतुष्ट ऐसे व्यक्ति के लिए एक शब्द क्या होगा? कृतार्थ। कहते हैं ना यार बहुत कृतार्थ हो गया मैं आज। अगला क्वेश्चन देखिए पचासवां यहाँ पे है, यहाँ पे लिखा है शक्य भाव, ठीक है, शक्य भाव मिश्रित अनुराग को कहते हैं। उपयुक्त शब्द में शब्द का चयन कीजिए। यहाँ पे क्या जो है आपका सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पे देखिए प्रेम है, यहाँ पे स्नेह है, यहाँ सद्भाव है, यहाँ पे प्रणय है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी यहाँ पे हो जाएगा प्रणय, ठीक है। अगले क्वेश्चन देखिए, पर्यायवाची शब्द का अर्थ क्या है? यहाँ विलोम विलोमवाची है, यहाँ पे प्रतिविलोमवाची है, यहाँ समानभाष है, यहाँ पर समानार्थी। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर समानार्थी हो जाएगा, ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, बावनवा है, प्राची का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो प्राची का जो पर्यायवाची शब्द होगा वो क्या हो जाएगा? तो वो हो जाएगा पूर्व, ठीक है। प्राचीन नहीं होगा, प्राचीन ये सब क्या है, प्राचीन पूरा के शब्द होते हैं, ठीक है। तो ये प्राचीन नहीं होगा, प्राची का जो पर्यायवाची शब्द होगा वो होगा पूर्व होगा। अगला देखिए यहाँ पे तरंग, तरंग शब्द का पर्यायवाची है। तरंग मतलब क्या है, लहर होता है, तो लहर इसमें कौन सा होगा, उर्मी हो जाएगा। ऑप्शन डी यहाँ पर तरंग शब्द का पर्यायवाची है, ठीक है। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ेंगे। अगला जो हमारा क्वेश्चन है यहाँ पे देखिए जंगल शब्द का पर्यायवाची है। यहाँ पे देखिए जंगल शब्द का पर्यायवाची है, यहाँ पे प्रमोद है, यहाँ विश्रांति है, यहाँ पे कांतार है, यहाँ पर दिव है। तो जंगल शब्द का पर्यायवाची क्या है, कांतार है। ऑप्शन सी यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद और भी कुछ जंगल शब्द के पर्यायवाची होते हैं, जैसे विपिन, कानन, वन, अटवी, ठीक है, ये सभी होते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, क्रोध शब्द का पर्यायवाची क्या है? संताप, अमरस, वैमनस्य, भीति। तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही हो जाएगा, जो है अमरस होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे लिखा है बिजली, बिजली शब्द का पर्यायवाची नहीं है। तो बिजली शब्द का पर्यायवाची नहीं, यहाँ पे बितुंडा है, यहाँ पर दामनी, तड़ित, यहाँ पर चंचला। तो बिजली शब्द का कौन सा नहीं होगा? आप लोग इसमें खुद कमेंट करके बताइए इसमें कौन सा बिजली शब्द का पर्यायवाची नहीं होगा, ठीक है। तो मैं आपको कुछ टाइम दे रहा हूँ इसमें, चलिए आप लोग बताइए सोच के, इसमें सही आंसर क्या हो जाएगा, बितुंडा। बितुंडा बिजली शब्द का पर्यायवाची नहीं है, ठीक है। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़िए, यहाँ पर जीभ का पर्याय क्या है? जीभ का पर्याय सभी को पता होना चाहिए, जीभ का पर्यायवाची क्या है, जीभ का पर्यायवाची रसना है, ठीक है। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ेंगे। अगला है देखिए यहाँ पर कौन सा शब्द अही का पर्यायवाची नहीं है, ठीक है। यहाँ पे देखिए कौन सा शब्द ऐसा है जो अही का पर्यायवाची नहीं है, तो वो है सिंदूर, ठीक है। बाकी उरक, पौनास, ये सरीसृप क्या है, ये सभी जो है अही के पर्यायवाची। अब सिंदूर किसके पर्यायवाची? सिंदूर जो हाथी का पर्यायवाची है, ठीक है। नैसर्गिक का पर्यायवाची क्या है? नैसर्गिक का पर्यायवाची हो जाएगा प्राकृतिक, ऑप्शन सी यहाँ पर सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द हाथ का पर्यायवाची नहीं है? यहाँ पे पूछ रहा है हाथ का पर्यायवाची नहीं है, तो देखिए हस्त मतलब हाथ होता है, कर मतलब हाथ होता है, पड़ी मतलब हाथ भी होता है, लेकिन कोटि यानी कि जो कटी दिया है तो कटी का मतलब होता है कमर होता है, इसका मतलब क्या है? तो यहाँ पर ऑप्शन ए हो जाएगा, हाथ जो है हाथ का पर्यायवाची कटी नहीं। तो दोस्तों आज का वीडियो आप लोग कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को कमेंट कीजिएगा, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।